किसी भी विचार की ओर यदि हम जाते हैं, अगर हम जागरूक हैं, सतर्क हैं, तो उस विचार में भी भगवान ही दिखेगा। और कुदरती बात है कि अगले कुछ श्लोक में जो आएंगे, भगवान यही बात कह रहे हैं, एग्जैक्टली यही बात बोल रहे हैं कि मूल साधना क्या है, सच्चा योगी क्या है। समम काय शिरोग्रीवम, और एक उसमें बैठ जाना, स्वयं अवलोकन, किसी और अपने एक ही उस पर एकाग्र करना, वो तो मार्ग है। अगर जिंदगी भर वही करते रहे तो फिर पहुंचे कहां? कभी तो कहीं तो पहुंचना है ना। अगर रास्ता ही चले जा रहे हो, चले जा रहे हो, फिर तो वो हैमस्टर ऑन व्हील है, वो ट्रेडमिल पर भाग रहे हो। तो आत्म संयम योग पर ही आगे चलते हुए हम विचार करेंगे कि भगवान का क्या तात्पर्य है जब भगवान कहते हैं कि मनुष्य योग की सिद्धि के लिए कैसे प्रयत्नशील हो और क्यों हो। ऐसा क्या है जो मन को स्थिर करने से मनुष्य को प्राप्त होता है और मन को स्थिर क्यों करे और मन को स्थिर कैसे करे। बात सुनने में बहुत सरल है, परंतु समस्त मानव जीवन का सार है, क्योंकि मन ही भगाता है हम सबको। मन स्थिर है, मन शांत है तो सब बहुत अच्छा है। मन अस्थिर है, मन अशांत है तो कुछ भी नहीं अच्छा। सब चीज जो है रसहीन लगती है। शनैः शनैः पर मेद बुद्धि धृति गृह्यता, आत्मसंसमन कृत्वा न किंचिदपि चिंतयेत। शनैः शनैः होता है कौन्तेय, धीरे धीरे, उत्तरोत्तर, ग्रेजुअली, स्टेडीली। ये वो नहीं है जो एक ही क्षण में सीधा हो जाए। ये कांच का गिलास नहीं है कि फेंका नीचे टूट गया और उसकी जो अब आकार है हमेशा हमेशा के लिए बदल गया। ये तो एक रबड़ की गेंद की भांति है कि दबाया फिर उसी आकार में, धीरे धीरे जब ताप के साथ उसको रखते हैं तो उसका आकार बदलता है।
तो ऐसे ही तप की अग्नि जो होती है, जो कि आत्मशुद्धिकरण की अग्नि है, सिर्फ़ ये नहीं कि अंधाधुंध जप किया और उसको तप की संज्ञा दे दी, वो तप नहीं है। तप वो है जो भगवान ने कल कहा था, जो दुख संयोग से वियोगंतम विद्या दुख संयोगम वियोग योग संगीतम। योग उसको कहा है जो मनुष्य के दुख से होने वाले, जुड़ने वाले, जो संयोग जो पैदा करता है, वो विद्या जो उसको दूर कर दे, उससे वियोग कर दे, दुख से मनुष्य का वियोग उत्पन्न कर दे, अर्थात दुख से ही वियोग हो जाए, बजाय कि वैराग्य से वियोग हो। तो श्री कृष्ण ने कहा कि धीरे धीरे यतद बुद्धि ग्राह्यत इंद्रियम, धीरे धीरे बुद्धि की सहायता से बुद्धि पकड़ में आएगी, इंद्रियाँ पकड़ में आएँगी, फिर मन की वृत्तियाँ और प्रवृत्ति जो है बदलना शुरू होगी। ये एक दिन में या एक रात में होने वाला कार्य नहीं है। और जैसे जैसे वो वृत्तियाँ जो हैं बदलती चलती हैं, आत्मसंस्थम मन कृत्वा न किंचिद अभिचिंतित। सबसे शुद्ध ध्यान जो भगवान ने है इसमें बताया है कि अपनी आत्मा पर ही ध्यान लगा ले। इसी को बोला है अंतर्मुखी हो जाना, कि मनुष्य अपनी आत्मा पर ही ध्यान लगा ले। जब तक किसी दूसरे पर ध्यान है, जब तक किसी बाहरी वस्तु पर, व्यक्ति पर, देवता पर ध्यान है, तब तक हम ध्यान से दूर हैं, तब तक ध्यान में दृष्टि है। जब तक दृष्टि है तब तक दृश्य और दृष्टा एक नहीं हो सकते। जब दृष्टि उसमें से चली जाती है तब दृश्य और दृष्टा एक होते हैं। और एक सूत्र जो भगवान ने कहा है, जो कि हमने ना जाने असंख्य बार बोला है अब तक, यतो यतो निश्चरति मनस चंचलम अस्थिरम ततस्ततो नियम्यत एतत् आत्मने वशम नेत। कि यतो यतो निश्चरति, जहाँ जहाँ मन जाए कौनते, जहाँ जहाँ मन जाए वहाँ वहाँ चले जाओ और वहाँ से उसको वापस ले आओ। अगर मुझे स्मृति नहीं है, सतर्क नहीं हूँ यदि मैं, और मन कहीं और चला गया, मुझे पता ही नहीं चलेगा कि मन कहीं और चला गया। तो भगवान ने कहा जहाँ जहाँ मन जाता है उससे घबराओ मत, उससे भयभीत मत हो, उससे डरने की आवश्यकता नहीं, वहीं चले जाओ।
ये ये भी एक प्रकार की साधना होती है। हालाँकि श्री कृष्ण ने कहा है, वहाँ से मन को वापस ले आओ। जहाँ भी जाता है, प्यार से उसको पकड़ के ले आओ। जैसे एक व्यक्ति मान लीजिए जो जब कबूतर पालता है तो वो संध्या के समय वो खोलेगा और सारे कबूतर जो हैं उड़ेंगे और वो ऐसे आ करता रहेगा, वो उनको बुलाता रहेगा। फिर भी एक आधा कबूतर ऐसे ज़रूर होता है जो वापस नहीं आता। और वो कबूतर को गालियाँ नहीं देना शुरू कर देता। उसके समझ में नहीं आएँगी, कोई फ़ायदा नहीं है। अपना खून खोलने वाली बात है, खौलाने वाली बात है। उसकी बजाय वो व्यक्ति देखता है कहाँ जा रहा है ये कबूतर और उसके पीछे वो चला जाता है। एक के घर, दूसरे, तीसरे घर, किसी घर में, किसी टीवी के एंटीने के ऊपर वो बैठा, बैठ जाता है जाके। कबूतर जो है, मैंने बचपन में बहुत देखा है, इसलिए ये आपको एग्ज़ाम्पल दी है। क्योंकि जहाँ हम रहते थे उसकी जो पिछली गली थी, वहाँ उस गली में एक परिवार था जिन्होंने कबूतर पाल रखे थे। और कई बार वो हमारे घर आते थे क्योंकि एंटीने पर उनका कबूतर बैठा होता था। अच्छी बात हमारे घर में बिल्ली नहीं थी। तो वो कबूतर को घर पे ले जाते थे। सहलाते हुए, हुसलाते हुए, प्यार करते हुए, बात करते हुए उससे। कुछ दिनों बाद फिर कोई और कबूतर किसी दूसरे घर में जाके बैठा होता था। यही मन है। विचार उड़ रहे हैं। तो जो एक साधना जो भगवान ने यहाँ नहीं बताई, जिसके बारे में मैं ज़िक्र कर रहा था, वो है कि अगर जहाँ विचार जा रहा है स्मृति पूर्वक यदि वहाँ चले जाओ तो वहाँ भी ईश्वर ही दिखेगा। क्योंकि क्या कोई ऐसी जगह है जहाँ भगवान नहीं है? देखने वाले की दृष्टि चाहिए। कहते हैं मजनून जब लैला के प्यार में एकदम अंधा था तो सबने उसको बहुत समझाने की कोशिश की कि तुम इसके पीछे पड़े हुए हो और भी बहुत हैं संसार में, <laughs> उनकी ओर क्यों नहीं देखते? जब घर में, परिवार में इतना कलेश है एक बात को लेकर, छोड़ दो उसको। हम तुम्हें एक से एक सुंदरी के साथ तुम्हारी जो है शादी करवा सकते हैं। ऐसा क्या है लैला में? तो मजनू ने कहा कि जो लैला की सुंदरता है वो मैंने किसी और में नहीं देखी। उन्होंने कहा, मतलब मुझे हँसी आ रही है, वैसे जोक नहीं है ये, पर प्यार के उस पर हँसी आ ही जाती है। तो उनका ऐसा क्या दिख रहा है?
हमें तो लैला एक साधारण लड़की दिख रही है, हमें तो नहीं दिख रहा कि परम सुंदरी है या बहुत ही गुणवती है किसी प्रकार से। तो मजनू ने कहा कि यदि लैला की सुंदरता देखनी है, और वो वास्तव में बहुत ज्यादा प्रेम में रत था लैला के, जब उसके गांव में जाता है तो पेड़ पे टांग लेता है अपने आप को। सब कहते हैं बड़ी विचित्र बात है, ये कोई साधना कर रहे हो, किसी तांत्रिक ने ओझा ने दे दी। उसने कहा नहीं, जिस तरफ लैला का घर है उस तरफ पांव नहीं कर सकता, इसलिए मुझे पता नहीं किस दिशा में घर है, ये गलती ना हो जाए इसलिए पांव ऊपर कर लिए मैंने। तो जब उससे पूछा गया ऐसा लैला में क्या है, हमें तो लैला को इतनी सुंदर नहीं दिखती, तो मजनू ने कहा कि लैला की सुंदरता यदि देखनी है तो मजनू की आंखों से देखना होगा, मेरी आंखों से देखोगे तो उसकी सुंदरता दिखाई देगी, अन्यथा नहीं। किसी भी विचार की ओर यदि हम जाते हैं, अगर हम जागरूक हैं, सतर्क हैं, तो उस विचार में भी भगवान ही दिखेगा। और कुदरती बात है कि अगले कुछ श्लोक में जो आएंगे, भगवान यही बात कह रहे हैं, एग्जैक्टली यही बात बोल रहे हैं कि मूल साधना क्या है, सच्चा योगी क्या है। समम काय शिरोग्रीवम और एक उसमें बैठ जाना, समदृशवलोकन, किसी और अपने एक ही उस पर एकाग्र करना, वो तो मार्ग है। अगर जिंदगी भर वही करते रहे तो फिर पहुंचे कहां? कभी तो कहीं तो पहुंचना है ना। अगर रास्ता ही चले जा रहे हो, चले जा रहे हो, फिर तो वो हैमस्टर ऑन व्हील है, ट्रेडमिल पर भाग रहे हो, बहुत तीव्रता से भाग रहे हो, पावर कट लगा, सीधा औंधे मुंह व्यक्ति गिरता है। जब तक आध्यात्मिक उन्नति आंतरिक रूप से नहीं हो रही, तब तक परम अज्ञानता का जो अंधकार है छाया हुआ है हृदय में, जब तक वो छाया हुआ है तब तक किसी भी प्रकार का योग, जप, तप व्यर्थ है। तो भगवान कहते हैं जहां जहां मन जाता है कौन वहां वहां से मन को वापस ले आओ। युंजनेवं सदात्मानं योगी विगत कलमशा।
सुखेन ब्रह्म संस्पर्शनम अत्यंतम सुखमश्नुते। फिर उसको ऐसे परम सुख की अनुभूति होती है जैसे साक्षात ब्रह्म ने उसको स्पर्श कर दिया हो, हृदय को छू लिया। होता है ना, मान लीजिए कोई व्यक्ति जा रहा हो, उसने बहुत अच्छा कोई इत्र लगाया हो, परफ्यूम लगाया हो, और आप गुजरते हैं और आपको उस इत्र की सुगंध आती है और एक, एक मोहित हो जाते हैं कुछ क्षणों के लिए। ठीक ऐसा ही जैसे ही थोड़ा सा स्वाद चखने को मिलता है समाधि का या ज्ञान की उस अवस्था का, तो भगवान कहते हैं वो योगी जो है परम सुख की अनुभूति करता है। ऐसा सुख जिसके बराबर कोई दूसरा नहीं है। योगे विगत कलमशः, वो अपने अवगुणों से ऊपर उठ जाता है। क्लमश जो शब्द है, हालाँकि उसी के, उसी से कलेश भी है शब्द, परंतु इसका मूल अर्थ है दाग। जब उसके मन में कोई दाग ना शेष रह जाए, निरंजन जिसको कहते हैं, स्पॉटलेस, कोई दाग नहीं रह गया। ऐसा व्यक्ति जो है उसका सबसे मूल लक्षण प्रसन्न चेतसो हास्य बुद्धि परिवतिष्ठते, वही उस अवस्था में कहा जा सकता है जो प्रसन्नचित हो सके। क्योंकि अज्ञानी हमेशा दुखी होगा। ये किसी को देखना कोई कितना अज्ञानी है, बस यही देखना वो कितना दुखी है। जब जब अज्ञानता का अंधकार छाता है तब तब मनुष्य दुखी होता है। तब तब ही मन में द्वेष के, राग के, ईर्ष्या के और घृणा के, भय के, अहंकार के भाव जो हैं ऐसे बढ़ते हैं। एक व्यक्ति अगरबत्ती बेचता था, मैंने कहीं पढ़ा था, और एक घर में जाता है, वहाँ पर घर की जो गृहिणी होती है वो दरवाज़ा खोलती है, कहते हैं मैडम बहुत अच्छी अगरबत्ती है, ले लीजिए। वो बोलती नहीं चाहिए। बोलता इतनी अच्छी है, एक फटाफट जला के दिखा देता है। इसकी इतनी सुगंध जो है प्रबल है कि आप यहाँ जलाएँगे पड़ोसियों तक उस, उसकी सुगंध आ जाएगी। उसमें फिर पड़ोसी को जाके बेचो, मैं अपने आप फ्री में सुगंध ले लूँगा, मुझे कुछ और दिखाओ जिसकी सुगंध केवल मुझे आए। मैं पड़ोसी को मुफ्त की सुगंध क्यों दूँ?
जब मैं, मुझे तो मेरे पड़ोसी पसंद ही नहीं है, मैं अगरबत्ती लगाऊं और उनके पास सुगंध जाए, ये मुझे गवारा नहीं है। मुझे ऐसी अगरबत्ती दिखाओ जिसका सुख केवल मुझे ही प्राप्त हो। ये अज्ञानता की पहली सीढ़ी नहीं, पराकाष्ठा होती है। जब मनुष्य कहे मुझे बस मिल जाए, ये थाली में जितना पड़ा है सारा मैं ही खा जाऊं, और ये पशुवृत्ति होती है। किसी भी जाति का जो पशु होता है वो हमेशा भूख से अधिक खाता है, क्योंकि उसको होता है पता नहीं बाद में मिलना है या नहीं मिलना, अभी हाथ लगा है मैं सारा कुछ खा जाऊं। मनुष्य वो है जो भविष्य की सोच सके, जो इस बात पर विचार कर सके, और विचार ही मूल शब्द है। पशु और मनुष्य में यही अंतर है कि मनुष्य के पास विचार करने की शक्ति होती है जो पशु के पास नहीं है। जो होती कब से मनुष्य को छोड़ देता, बेचारा सोच नहीं सकता, विश्वास कर लेता है, जो एक deceitful human beings are basically धोखेबाजी होते हैं ले देकर, यह सत्य है अनफॉर्चुनेटली। तो वह ने कहा वो व्यक्ति एक बार जो समाधिस्थ हो जाता है, प्रसन्नचित्त हो जाता है, अपनी आत्मा को देखता है, वो स्वतः ही मुस्कुराता है। ऐसे ऐसे अद्भुत सुख का अनुभव करता है जिसकी उपमा का बयान नहीं किया जा सकता, अनुपम सुख का अनुभूति करता है। और असंख्य बार मैंने देखा है, आप भी कभी विचार इस पर कीजिएगा यदि समय मिले, जब ध्यान में बैठे हो, जब आपने कुछ ध्यान लगाना सीख लिया हो जिसमें कुछ देर आप विचार रहित होकर ध्यान में बैठ सकते हो, कभी भी देख लीजिएगा, जैसे ही वो पल आएगा आपके मुख पर स्वतः ही एक मुस्कुराहट आ जाएगी। जैसे ही मन में विचार आया वो मुस्कुराहट चली जाएगी। कभी आजमा के देख लेना। अगर आप मान लीजिए कुछ क्षणों के लिए ही तय करके बैठेंगे कि मन शांत, बस मैं एक, एक शांत की, शांति की अवस्था में बैठ रहा हूं, मैं किसी विचार पर चिंतन नहीं कर रहा। वो संकल्प जो है शुरू में दृढ़ होता है। कुछ कोई व्यक्ति पांच सेकंड रह सकता है उस पर, कोई दस सेकंड, कोई पंद्रह सेकंड, आप देखिएगा तुरंत आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाएगी।
क्योंकि आत्मा से वही अविरल धारा जो है आनंद की बहती है। विचार आया तो विकार साथ ही चलते हैं। हालाँकि योग विशिष्ट में विचार को संज्ञा नहीं, क्रिया के दृष्टिकोण से बताया गया है कि साधक और सिद्ध में क्या अंतर होता है। जो साधक होता है उसको विचार आते हैं, जो सिद्ध होता है वो विचार करता है। दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। जो साधक है उस पर तो विचारों की गोलीबारी हो रही है चारों ओर से। वो बेचारा ऐसे छुप रहा है, वैसे छुप रहा है, एक यहाँ लगा, एक वहाँ लगा, यहाँ का याद आया, वहाँ का याद आया, उसके बारे में याद आया, इसके बारे में याद आया। वो ध्यान लगाने बैठा है परंतु एकदम क्षतिग्रस्त हो गया है, टूटा फूटा होके उठता है बेचारा। शुक्र है, पूछेगा चाय बन गई, कॉफी बन गई, खाने में क्या है, ध्यान तो लग गया, अब चलो काम किया जाए। जो सिद्ध है वो बैठकर विचार कर सकता है, जिसको कि हमने कॉन्टेम्पलेटिव मेडिटेशन बोला है। वो व्यक्ति का मन ऐसे एकाग्र है, एक चीज पर लंबे समय पर चिंतन कर सकता है। साधारण व्यक्ति मात्र चिंता जानता है, चिंतन नहीं, या वो चिंतन जानता है जो उसके हाथ में नहीं। भगवान ने कहा जो प्राप्ति कर लेता है वो विचार करना सीख जाता है। फिर यो मा पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्य हम न प्रणश्यामि स च मे न प्रणश्यति। वो व्यक्ति जो अब अपने लिए नहीं जी रहा मात्र, वो व्यक्ति जो स्थित प्रज्ञ हो गया है, वो व्यक्ति जो फिर योगिक सिद्धि को प्राप्त कर चुका है, ऐसे साधक के लिए मैं अदृश्य नहीं रह जाता, क्योंकि जो मुझमें सबको देखता है और सब में मुझको देखता है, ना वो मेरे लिए अदृश्य है, ना मैं उसके लिए अदृश्य हूँ। ना उसका मेरे लिए कभी नाश होता है, ना मेरा उसके लिए कभी नाश होता है। हम दोनों एक दूसरे के जीवन में एक सतत एक प्रभाव हम दोनों का रहता है। We become constant in each other's lives. तब तक एक भ्रम रहता है मनुष्य को कि ठीक है या गलत है, कि भगवान है कि नहीं है, आज सुनी मेरी या नहीं सुनी, कभी इस मूर्ति को बदलेगा, कभी उस मूर्ति को बदलेगा। अपनी जो एक छोटी सी अनुभूति को वो सिद्धि मान बैठता है, बहुत विशाल चीज मान बैठता है। एक मिनिस्टर जो है एक जगह बाढ़ आई हुई थी, दौरे के लिए जाता है और हेलीकॉप्टर में बैठा होता है और साथ में उसका बेटा होता है कि बेटा तू ही चल मेरे साथ, उसमें एक सीट खाली है, तुझे थोड़ा भ्रमण करवा लाऊँगा।
और नीचे क्या होता है, कुछ लोग डूब रहे होते हैं, वो ऐसे बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं बाढ़ में से, बाढ़ के पानी में से उनको तैरना नहीं आता। तो बच्चा जो है पिता से पूछता है, पापा ये क्या कर रहे हैं, लोग क्या कर रहे हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं। अब पिता कहता है नहीं नहीं बेटा, ये हमको टाटा कर रहे हैं। छोटे बच्चे देखकर जहाज को ऐसे हाथ हिलाते हैं, ये हमको एक बाई कर रहे हैं बस। ऐसा ही, ऐसी ही भ्रांति एक साधक को होती है जो विचार या मन तो अपने सांस लेने के लिए तड़प रहा है और उसने अपने मन को सांत्वना दे दिया कि ये तो मुझे बाय बाय कर रहा है, बहुत खुश है, मुझे देखकर इतना प्रसन्न है। इस भ्रांति से कोई भी आपको दूर नहीं कर सकता, क्योंकि ये भ्रांति स्वयं की उत्पन्न होती है और स्वयं ही इसको व्यक्ति जो है दूर कर सकता है। दूसरा केवल सांत्वना दे सकता है, दूसरा केवल एक मार्गदर्शन कर सकता है, कोई भी गुरु हो या कोई भी हो, परंतु वह भ्रांति तभी दूर होती है जब मनुष्य की स्वयं की आध्यात्मिक प्रगति होती है, जब उसकी आध्यात्मिक उन्नति होती है। नहीं तो एक विचार करने लायक बात है, यदि दुखी होकर, विषादग्रस्त होकर पूरा जीवन बिता दिया तो कौन सी भक्ति प्राप्त की, कौन से ईश्वर को प्राप्त किया, कौन से मंत्र को सिद्ध किया, कौन सा ऐसा तप किया। यदि जिंदगी का मूल ही नहीं समझ में आया कि मेरे पास बहुत थोड़ा समय है इस पृथ्वी पर, आधे से ज्यादा को तो होश आधी जिंदगी बीतने के बाद आती है, जब हम तीस चालीस पचास साल के हो जाते हैं। ये होश आने के बाद भी यदि दुखी होकर जीवन बिताया तो आप ही मुझे बताओ, बताना मत कि क्या कमाया, कि क्या कमाया, फिर क्या उन्नति हुई। कीड़े मकोड़ों की तरह आए और वैसे ही चले जाएंगे। वही शोक और व्याकुलता से यदि जीवन को बिता दिया, जैसा कि हम कल उस कहानी में बता रहे थे कि जो अच्छा एक म्यूजिशियन होता है, संगीतकार होता है, उसको पता है संगीत को सुंदर कैसे बनाना है, जो है उसी के साथ।
तो जो है अभी प्राप्त, उसके साथ आपको कैसा जीवन व्यतीत करना है, ये आपका व्यक्तिगत निर्णय है, आपका व्यक्तिगत संकल्प है। और निर्णय लेने की और संकल्प करने की जो शक्ति है उसका आधार होता है कितना ज्ञान है, कितनी प्रज्ञा है, कितनी सूझबूझ है, जिसको भगवान ने युक्ति कहा, युक्ताहार विहारस्य, ढंग से, कायदे से। सर्वभूतस्थम यो मां, भगवान ने कहा है जो सब में मुझको बचता हुआ आत्मा में स्थित रहता है। हालाँकि इस श्लोक में यह नहीं कहा कि मुझे भजे, भजते एकम आत्म आत्मस्थिता, स्वयं की आत्मा को भज सके जो, वही श्रेष्ठ योगी है। सर्वथा वर्तमानो अपि, जो इस क्षण में जी सके। सर्वथा वर्तमानो अपि स योगी मयि वर्तते। योगी वो नहीं है जो स्थिर होकर बैठ सके, वो तो लक्षण है, वो तो योग का मार्ग है। सच्चा योगी वही है जो अपनी आत्मा में स्थित हो सके। सच्चा योगी वही है जो वर्तमान में स्थित हो सके कि ये क्षण तो मेरे हाथ में है, भविष्य की चिंता कर या सपने संजो के रखने जिसको पता नहीं सच होंगे या नहीं, या अतीत की व्यर्थ में एक चिंता करनी, उसको तो बोलते ही भूत, भूतकाल, किसी के हाथ नहीं लगा आज तक भूत, कि नहीं, इसीलिए उसको भूत बोलते हैं, घोस्ट है। बातें सब करते हैं, देखा किसी ने नहीं। जो वर्तमान में जी सके, जिसके लिए वो कला चाहिए, यतो यतो निश्चरति, जहां जहां मन जाए वहां, जहां जहां विचरण कर रहा है कौनते, घबराओ मत, वहां से उसको ले आओ। और अतिशय सुंदर बात जो है भगवान बोलते हैं अगले श्लोक में, आत्म उपम्ययेन सर्वत्र समम पश्यति यो अर्जुन। आत्मोपम्येन समम पश्यति सर्वत्र यो अर्जुन, सुखम वा यदि वा दुखम स योगी परमो मत। हे कौन्तेय, मेरे मत से अब जान कि परम योगी कौन है।
एक श्लोक में भगवान ने परम योगी होने के लक्षण बताया है। योगी सुना, वो सुना जो स्थित प्रज्ञ है, वो सुना जो समाधिस्थ है। परम योगी कौन है? अब मुझसे वो सुन। मेरे अनुसार भगवान कहते हैं, परम योगी वो है जो सब में सबको अपनी भांति देख सके। आत्मोपम्य येन, सबको अपनी भांति देख सके। जैसा वो अपने सुख या दुख को मानता है, सुखम वा यदि वा दुखम स योगी परमो मता। दूसरे के सुख और दुख को भी अपने सुख और दुख जैसा समझे। मुझे एक छोटी सी बात याद आ गई, आइजैक एसिमोव की एक बार मैं एक बुक पढ़ रहा था ह्यूमर के ऊपर, तो उसकी अपनी पत्नी से बनती नहीं थी बिल्कुल भी। और जो पत्नी की माँ थी, यानी कि एसिमोव की जो मदर इन लॉ, वो हमेशा उनकी पत्नी का ही साथ देती थी। कहते एक बार मैं उनके घर गया, मेरा पत्नी से थोड़ा बहस हो गई और पत्नी ने मुझे मारना शुरू कर दिया गुस्से में। कहता मैं ऐसे कर रहा हूँ, पत्नी ने मुझे दनादन मारना शुरू कर दिया। कहता उसकी माँ भागी आई, मत कर बेटी मत कर, स्टॉप। कहते मेरी शादी को सात दस साल हो चुके थे और मैं इतना हैरान हुआ कि पहली बार जिंदगी में मेरी सासू माँ मुझे बचाने के लिए आई है, मेरा साथ दे रही है। कहते वो पास आई माँ, मत कर मत कर, तेरे हाथ को चोट लग जाएगी। उसने कहा मत मार इसको, तेरे चोट लग जाएगी, ये तो है ही एक नंबर का गधा। अल्टीमेटली उनका डिवोर्स हो गया था, पर ये एसिमोव ने खुद लिखा हुआ है उसके अंदर। तो वो व्यक्ति जो दूसरे के सुख और दुख को वैसा ही देखे जैसे उसको अपना सुख या दुख लगता है, वही परम योगी है। वो नहीं जो मात्र मंत्र जप कर रहा है।